आजब लाहिमिन श्यट्वान द्वजीन बिस्मिल्लाहित वाख्मान रहीम असलाम लेकुम दोस्तों मैं हूं मुफिन दजार और आप लोग देख रहे हैं विर्चुल स्टूडेंट स्टूडेंट सर्पोर्ट सर्पिसेज यूट्यूब चैनल दोस्तों आज की जो मेरी इंट्रेक्शन की हमारी जो असाइनमेंट नंबर वन आयूई है फाल 2020 की उस हवाले से हैं दोस्तों असाइनमेंट शुरू करने से पहले मैं आपको बताता चलूं कि जैसे आप मुझे विर्चुल स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज यूट्यूब चैनल के अंदर प्रमो अवेलेबल हैं और दूसरे चैनल पर आपकी इंतेहान की तयारी के हवाले से यानि मिट्टर्म और फाइनल टाम की तयारी के हवाले से काफी अच्छा मैटेरियल अपलोड है उन दोनों चैनल्स के जो यूरल हैं आपको स्क्रीन के अपर भी नज़र आ रहे हैं आपको इस चैनल्स के अंदर देखते हैं कि हम सबसे पहले अपनी अफ़ाइनमंट की और एक्वायरमन्ट को देखते हैं तो हम इसकी यानि computer interaction की जो हमारी assignment number one है उसकी भी requirements को देख लेते हैं दोस्तों इस assignment के अंदर हमें दो question दिये गए हैं अब question number one है जो आपको screen के उपर नजर आ रहा है इसमें भी दो part है the part one experimental cognition is the state of mind in which we perceive act and react to event around us effectively and effortless it required reaching a certain level of expertise and engagement example include driving a car reading a book having a conversation and playing a video game अब यह हमें एक scenario दिया गया है and we are writing the answer of that question how driving a car is an example of experimental cognition के कैसे जो है वो driving a car जो है वो experimental cognition है explain with solid three to four lines इसको हमने तीन से चार lines के अंदर जो है वो लिखना है इसी तरह हमारा part B है collective cognition involves thinking comparing and decision making this kind of cognition is what leads new idea when creativity example includes designing learning and writing a book अब इसके अंदर भी same वैसे ही है जैसे हमारे part A के अंदर है कि हमने जो है वो पताना है कि कैसे reading a book is an example of reflective cognition explain with the solid three to five line इसको भी हमने तीन से चार lines के अंदर लिखना है यह तो है हमारा question number one अब इसी तरह हमारा question number two है question number two की भी हमें एक statement दी गई है as we know that the facebook have updated lots of feature in its every new update variant to improve the usability goal and the user experience goals to make the user experience more efficient कि जो अपकी facebook है वो आए दिन updates करती रहती है अपनी website के उपर ताके उनका जो usability goal है वो भी improve हो और जो user experience है वो भी improve हो अब हमारा इसके अंदर क्या role है हमने क्या करना है you are your task is to write down any five recent update feature of facebook that is increase the user experience इसमें हमने जो है पांच updated नए features बताने हैं तो यह हमारी इस assignment की requirement है जिसके अंदर दो question है question one के अंदर दो हिससे हैं और question two जो है उसके अंदर हमने five features of facebook बताने हैं तो दोस्तों यह हमारी इस assignment की requirement है बढ़ते हैं हम इस assignment के solution की तरफ तो solution हम इसमें जो है पहले question number one का जो part A है उसका solution मैं आपसे share करूंगा before the sharing of solution मैं आपको बताता चलूं के यहां पे जो है मैंने फिरस और फिरस यहां पे points लिखे हैं और मैं उन points को explain करूंगा आपने उन points को देखना है और हर बंदे ने जो है अपनी explanation खुद देनी है यहां पे मैं explanation भी दे सकता था लेकिन ना देने का जो है वो मकसद यही है कि कोई बंदा जो है इसको copy ना करे बलके हर बंदा जो है फिरस मेरी वीडियो को देखके इन points को देखके अपनी जो explanation है वो खुद लिखेगा मैं यहां पे explain करूंगा इसलिए मैंने इसको paragraph की शकल में नहीं बलके points की शकल के अंदर जो है वो आपको solution दिखाना है तो इसमें हम से जो question किया गया है वो यह है कि जो car driving है वो कैसे experimental cognition है हमने यह बताना है तो इसके regard के अंदर जो पहला point है वो है act कि जब भी हम car driving कर रहे हैं it means कि आप performing an act हम जो है एक act को perform कर रहे हैं हम एक operations को perform कर रहे हैं हम जो car driving कर रहे हैं वो एक act है एक काम है इसलिए इसको हम experimental cognition कहते हैं क्योंकि experiment के अंदर experiment basically नाम ही इसी चीज़ का है कि हम कोई काम करें कोई act को perform करें इसके बाद जो दूसरी चीज़ है वो है comparing कि जब भी हम experiment करते हैं तो वो हम for comparing करते हैं two things किसी भी चीज़ का experiment ले ले किसी भी चीज़ का liquid का ले ले या कोई आप lab के अंदर experiment करते हो तो उसमें हम यही कर रहे होते हैं हैं फिर उससे अच्छे इसी तरह इनकी जो licensing है वो भी है htv ltv और फिर उससे उपर licensing है इसके बाद जो तीसरा मैंने point लिखा है decision making कि इसके अंदर हम लोग जह है वो कुछ decision भी लेते हैं I think this point is related to our second question इसके बाद अगला जह है यह मैं वहां पर explain करूंगा इसके बाद अगला जह है engagement कि जब आप driving कर रहे होते हैं तो आपकी जो intention है वो properly engaged होती है अगर आप उसके अंदर engaged नहीं होते तो आपको accident का सामना करना पढ़ सकता है तो जो हमारी experimental cognition है उसके अंदर जो engagement है वो most important है तो जब हम driving करते हैं तो उसमें भी engagement होती है तो इसलिए यह हमारी experimental cognition है इसके बाद अगला जो point है वो है training अब यहां पर training मतलब हम ऐसे नहीं है कि एक बंदा है उसको लाके गाड़ी पे बिठा दे और start करके छूड़ दे नहीं पलके उसके लिए proper आपको training की ज़रूरत है पहले आपको सीखना पड़ेगा फिर आप इस काबिल हों है और फिर वो खुझ से कोई experiment करते हैं तो यहां बे भी वही चीज़ involved है कि पहले आपको कार चलाने सिखाई जाएगी और फिर आपको कार जो है वो drive करेंगे इसलिए यह जो है experimental cognition है तो दोस्तों यह कुछ points थे जो मैंने आपको question number one के अकेश्ट जो है वो शेयर किये इसी हमारे question number one का जो बी पार्ट है उसके अंदर यह है कि कैसे जो writing a book है वो reflective cognition है अब पहले तो आपने वो reflective cognition की definition देखनी है जो आपको इस question के अंदर दी हुई है और वैसे भी अगर आप यही reflective cognition और experimental cognition गूगल के अपर सर्च करेंगे तो वहां पे भी आपको इनकी definitions मिल उस article को पढ़के ही मैंने यह assignment को solve किया है तो यहां पे reflective cognition को जब आप पहलेंगे तो फिर आपके लिए इस जवाब को समझना वो असान होगा इसमें पहला point है वो thinking कि जब भी हम कोई book लिखते हैं तो before writing the book first of all we have think about it कि हम किस topic पे लिखेंगे book को नाम क्या रखेंगे तो हम स सोचने वाली सलाइयत है यह हमारी reflective cognition के अंदर आती है इसलिए writing a book जह है वो reflective cognition है इसके बाद जो दूसरा है वो है react अब यह जो react है यह हमारे उस पहले part का हिसा था जहां पे defiant आया था तो यह react आपने वहां पे लिखना है अब act के बाद react कैसे होता है if we use gear अगर हम कोई gear द reaction होता है तो हम वहां पे जितने भी काम करते हैं उनका कोई न कोई reaction आता है तो वह हमारा reaction जो है experimental cognition के अंदर आता है इसके बाद जो हमारा तीफरा point है वह expertise अब हमें जो है यह point भी हमारा उसी question number one के जो ए पार्ट है उससे relate है यह इसलिए आगे पीछे हो गए है क्योंकि मैं मैंने एक को लिखा होगा और दूसरे को जो है वहां पे copy किया होगा और फिर जो है चेंजिव कभी मैंने उपर वाले page पे कर दिया होगी कभी नीचे वाले पे तो आप फिर सुन ले और सुनने के बाद जो है आप उसको जहां पे उनके points आते हैं वहीं पे लिखिएगा expertise need expertise to move back forward in driving के हमें expertise की जुरूरत होगी आगे जाने के लिए पीछे जाने के लिए forward driving के लिए तो experiment के अंदर ये सारी चीज़ें आती हैं तो ये आपकी experimental cognition है अगला जो point है learning अब ये learning जो point है ये हमारे इस B part के साथ relate करता है कि जब भी हम कोई book लिखते हैं तो उसके अंदर क ही ना कहीं पर कोई ना कोई learning वाली चीज़ होती है हम कुछ ना कुछ उससे फीखते हैं जो उस book का motto होता है इसके बाद अगली चीज़ है idea आप idea आप जब भी कोई book देखेंगे नया जब उसका कोई वरियन होगा तो उसके अंदर कोई ना कोई चीज नई आई होगी नया idea आई होगा आप जब हम डोगर्व बुक को ले लेते हैं डोगर वालों की डोगर ब्रदर्व की तो आप देखें जब भी वो कोई latest वरियन पब्लिश करते हैं तो उसके अंदर कोई ना कोई चीज नई डाल दते हैं कोई idea नया डाल दते हैं कोई creativity भी इसके अंदर point आ सकता ह तो creativity भी डाल देते हैं तो ये सारी चीज़ें जो है ideas, learning, creativity ये हमारे reflective cognition के अंदर आती हैं इसलिए writing a book जो है वो reflective cognition है तो इस त्रीके से जो है हम अपना question number one solve करेंगे दोस्तों इसके बाद बारी आती है question number two की, question number two का solution शुरू करने से पहले मैं आपको बताता चलूं के मेरी जितनी भी videos होती हैं उनकी files नहीं होती और mostly जो बच्चे हैं जो mostly assignments को copy करते हैं उनको यह शिकायत रहती है कि मौसिद भाई आप जो है वो file share किया करें तो मैं file share नही करता तो इसलिए बार-बार request करने की वरूरत नहीं है हाँ अलबता एक काम होता है कि जो बच्चे मुझे pay करते हैं जिनके पास time नहीं है या जो jobians है job करते हैं तो वो मुझे जहाँ पे करते हैं उनको जहाँ मैं files बना के देता हूं तो अगर आप भी files बनवाना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे number पे WhatsApp का दिया हूँ है description के अंदर आप वहाँ पे contact कर सकते हैं तो उसके अगेव जह है आपको फिर कुछ न कुछ चार्जिव जह है मुझे pay करने पड़ेंगे फिर मैं आपको वो assignment बना के दे सकता हूँ file इसके बाद हमारा ये जो question 2 है इसके अंदर हम से पूछा ये गया है कि हमने five recent जो Facebook की updates है उनके बारे में बताना है यहां पे जह है मैंने कुछ 10 updates आप लोगों के लिए लिए लिखी है यहां पे इतनी ज्यादा लिखने का जो मकसद है वो यही है कि हर बंदा जो है इसमें से कुछ updates लेकर अपने उसके अंदर लिखेगा और ज़रूरी नहीं है कि आप इन्हीं दस पर focus करें आप खुद भी Google कर सकते हैं कि कौन-कौन सी नई जो updates है Facebook के उपर वो कौन-कौन सी है आप अगर खुद Facebook यूज़ करते हैं तो आपको उन updates का already पता होगा तो इनमें पहली जो update है वो interface की है कि पहले जो Facebook का interface था वो इतन यूवर फ्रेंडली नहीं था अब जो interface Facebook वालों ने चेंज किया है वो यूवर फ्रेंडली है मतलब बहुत वारी जो चीवे हैं वो icon की शकल में आप लोगों को दे दी है अब उससे जो user है वो उसका जो involvement है website का वो यूवर फ्रेंडली बन गया है को उसको चीवे तलाश कर Facebook का जो update हुए वो है featured video का अगर आप YouTube के उपर आपका channel है तो आपको पता होगा featured video से क्या बनाद है इसी तरह अब आपकी जो Facebook का page है या आपका group है तो वहां पे भी आप जो है अपनी feature video को add कर सकते हैं अपनी feature video को लगा सकते हैं तो यह भी एहम feature है जो अभी recently update हुए है इस कुछ अपनी जो security है उसको भी improve किया है to provide the safe and secure environment to the user users के लिए तो यह safety भी जो है वो एक नया feature है कि उन्होंने safety और security को भी improve किया है अपने इस नए वरियन के अंदर इसके बाद अगला जो feature है वो है playlist कि जैसे हम अपनी YouTube channel के उपर playlist पना लेते हैं तो अब Facebook के उपर भी जो ल पर अपनी एक playlist भी create कर सकते हैं इसके बाद अगला जो feature है वो है page setting का कि अगर आपने कोई page बनाया हुआ है तो आप Facebook ने जो है वहां पे बहुत सारे जो features है वो enable किये है user control के हवाले से तो आपकी page setting आप अपनी मरवे से कर सकते हैं जो भी आपने रखनी है इसके बाद अग पहले videos upload करते थे और एक specific zone की requirement अगर आप उसको full fill करते हैं तो आप earning करते हैं इसी तरह अब Facebook के उपर आप online event create कर सकते हैं जैसे कोई seminar है आपने कोई जो है वेब का भी कोई seminar करवाना है webinar करवाना है तो वहां पर event create कर सकते हैं और वहां से earning कर सकते हैं तो यह भी एहम feature है Facebook का जो अभी recently update हुआ है इसके बाद अगले page के उपर भी आपको कुछ features दिखाये गए हैं उनमें पहला जो है वो ads का है जैसे हमारी बलके मेरी जो mostly channels है वो monetize हैं और उनके पर ads आते हैं इसी तरह Facebook का भी जो है अगर आपका वो requirements पूरी है तो वहां पे भी आपको dynamic products add आएंगे और फिर earning उन ads से होती है यह भी एक latest update है Facebook नई वरियन की इसके बाद अगला जो है वो music का है आपको royalty free music वहां पे available है without copyrights के इसके बाद अगला जो feature ह है वो safety का फिरा आगया live streaming का यहां पे आना था safety पिछले में था तो यहां पर live streaming है आपके बहुत फ़रे pages के उपर live streaming भी चलती है इसी तरह आखरी जो feature है जो मैंने लिखा है वो है creator playlist का यहां पे लिखा हुआ है I think कि यहां पे भी कोई गडबड हो गई है तो इस तरीके से जो है दोस्तों यह कुछ 10 जो है features है जो मैंने आप लोगों के साथ share किया है उमीद है आप लोगों को जो है assignment बनने का idea मिल गया होगा दोस्तों आखिर मैं फिर आप लोगों को कहूंगा कि मेरा चैनल है 24R7 teachers online जिसके उपर मेरे lectures available है आप उसको भी जरूर देखें और subscribe करें और जो मेरा दूसरा चैनल है key to success जिसके उपर आपकी mid term के तयारी या final term के तयारी के हवाले से material upload है आप उसको भी जरूर देखें और subscribe करें दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो आप उसे like कीजिए अपने दोस्तों के साथ share करें जिनका यह subject है comment को subscribe करें अगर आप virtual university के student हैं हम मिलते हैं अगली किसी assignment solution की वीडियो में उसके तक के लिए अला हाफिव